सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। सतगुरु निरंकार का आसरा लेते हुए सतगुरु निरंकार के आशीर्वाद से दासी ये विचार रखने जा रही है। आप जी ये विचार प्रवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। साध संगत जी, करो किरपा मेरे सतगुरु, करम भगती दा आ जाए। करो किरपा मेरे सतगुरु, करम भगती दा आ जाए। तू जो कह दे ओही मनना ते करना आ जाए। तू जो कह दे ओही मनना ते करना आ जाए। जिन्हां दा सिदक है पक्का, जो तेरे रंग विच रंगे ने। जिन्हां दा सिदक है पक्का, जो तेरे रंग विच रंगे ने। उन्हां संतां दे विच बहना मेरे दातार आ जाए। उन्हां संतां दे विच बहना मेरे दातार आ जाए। सच्चे पातशाह आप जी की कृपा हर पल सभी के ऊपर बनी रहे और हमें ये भक्ति का ढंग आ जाए कि किस तरह हमने भक्ति करनी है और आप जी जो भी कह दें उसी बात को मानना आ जाए। और आप जी के चरणों में दासी यही बारंबार अरदास करती है सच्चे पातशाह कि हमारा विश्वास आप जी के दर पर इतना मजबूत हो, इतना मजबूत हो कि हम हर पल संतों का संग मांगते रहे। संतों के बीच में बैठकर हमें उठना बैठना खाना पीना सब कुछ हम सीखते चले जाएं। यही आप जी के चरणों से मांग मांगते हैं। दासी आप जी के चरणों में एक story शेयर करने जा रही है, आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। इस story में हमें यही लेसन सीखने को मिला है कि सब कुछ अर्पण कर देना सतगुरु के आगे, अपने आप को सरेंडर कर देना ही सही मायनों में सच्ची भक्ति है। मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंपते क्या लागे है मेरा। अब सौंप दिया इस जीवन का सब भार तुम्हारे हाथों में है, जीत तुम्हारे हाथों में है, हार तुम्हारे हाथों में। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रास्ते पर, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। सच्चे पातशाह हमारा कुछ नहीं है, जो कुछ भी है आप जी दे रहे हो। तन मन धन की जो भी आप जी ये दे रहे हो मैं आप जी की कृपा से ही मिल रहा है, हमारा कुछ भी नहीं है। हमने तो पहले प्रण में ही तन मन धन इस निरंकार को दे दिया है, फिर हमारा कुछ नहीं है। आप जी ने हमें यूज करने के लिए चीजें दी हैं, तन भी, मन भी और धन भी। आप जी की कृपा से ये अच्छे कामों में यूज हो पाए, यही आप जी के चरण में आशीर्वाद मांगते हैं। साध संगत जी कहते हैं, दानवीरों की चर्चा में एक बार भगवान श्री कृष्ण जी पांडवों से बोले कि उन्होंने कर्ण जैसा दानवीर नहीं देखा ना ही सुना। पांडवों को यह बात अच्छी नहीं लगी। भीम ने पूछ लिया कैसे? भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा कि समय आने पर बताऊंगा। बात आई गई हो गई। कुछ दिनों बाद सावन का महीना शुरू हो गया और बरसात की झड़ी लग गई। उस समय एक याचक युधिष्ठिर के पास आया और बोला, महाराज, मैं आपके राज्य में रहने वाला ब्राह्मण हूँ। मैं बिना हवन किए कुछ भी नहीं खाता पीता। मेरे पास यज्ञ के लिए चंदन की लकड़ी नहीं है। आपके पास हो तो मुझ पर कृपा करे, वरना मैं भूखा प्यासा मर जाऊंगा। युधिष्ठिर ने तुरंत कर्मचारी को बुलवाया और लकड़ी देने के लिए कहा। लकड़ी के भंडार में सूखी लकड़ी नहीं थी। उसके बाद महाराज ने भीम और अर्जुन को चंदन की लकड़ी का प्रबंध करने का आदेश दिया, मगर सूखी लकड़ी नहीं मिली। ब्राह्मण को इशारा देखकर भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा, मेरे साथ आइए। भगवान ने अर्जुन और भीम को भी इशारा किया तो वे भी दोनों वेश बदलकर ब्राह्मण के संग हो लिए, ब्राह्मण के साथ चल दिए। भगवान श्री कृष्ण जी सबको लेकर कर्ण के महल में गए। ब्राह्मण ने वहां जाकर लकड़ी की अपनी वही मांग दोहराई। कर्ण ने अपने भंडार के मुखिया को बुलाकर सूखी लकड़ी देने के लिए कहा, पर वहां भी वही जवाब पाकर ब्राह्मण निराश हो गया।
इसके बाद कर्ण ने कहा कि आप निराश ना होएं। उसने अपने महल के खिड़की दरवाजे में लगी चंदन की लकड़ी काट कर ढेर लगा दिए। फिर ब्राह्मण से कहा कि आपको जितनी लकड़ी चाहिए कृपया ले जाइए। ब्राह्मण लकड़ी लेकर कर्ण को आशीर्वाद देता हुआ लौट गया। पांडव और भगवान श्री कृष्ण भी लौट आए। वापस आकर भगवान श्री कृष्ण जी ने पांडवों से कहा कि साधारण अवस्था में दान देना कोई विशेष बात नहीं है। असाधारण परिस्थिति में किसी के लिए अपने आप को सब कुछ त्याग देने का नाम ही दान है। यानी कि story से हमें यही समझाया गया है कि हमने हर पल समर्पण ही करना है। जितना हो सके हम हर पल हर मानवता के लिए समर्पित रहें। जैसे सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज हमें मानवीय गुणों को ही समझाते रहे, मानवीय मूल्यों की कदर करना ही सिखाते रहे। ऐसे ही कहते हैं कि एक बार सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने हमें विश्वास के ऊपर भी अपने विचारों द्वारा समझाया था कि जब ट्रेन सुरंग से गुजरती है तो बिल्कुल अंधेरा हो जाता है, लेकिन यात्रियों को विश्वास होता है कि जब यह टनल खत्म होगी तो आगे रोशनी है। इसी तरह हमें भी विश्वास रहे कि सतगुरु हमें हमेशा संभाल कर रखेंगे, चाहे कोई भी परिस्थिति हो। हर समय यही एहसास रहे कि जो कुछ हो रहा है सतगुरु की रजा में हो रहा है, सतगुरु सब कुछ ठीक कर देंगे, सतगुरु हमें हमेशा संभाल कर रखेंगे। निरंकारी राजमाता जी भी हमेशा बोलते थे कि आपके सामने चाहे आसमान से कोई उतर कर आ जाए और कहे कि आपका गुरु सच्चा नहीं है, तब भी नहीं मानना, अपना विश्वास डावाडोल नहीं होने देना। सतगुरु माता जी आप ही सब कुछ हो, आप पर हमारा पूरा विश्वास बना रहे। बस यही याद रहे कि आप ही हो, आप ही हो। इस तरह हम हर समय सतगुरु के ऊपर अपने आप को समर्पित करते चले जाएं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने भी हमें एग्जाम्पल देकर भी समझाया कि पूरे ब्रह्मांड की हर चीज़ विश्वास पर ही टिकी हुई है। विश्वास ऐसा नहीं कि असल में तो कुछ और है, पर मन में हम कोई दूसरी कल्पना कर लें, आंख बंद करके असलियत से आंख चुरा कर कुछ और करें। हम अंधविश्वास से ऊपर उठकर उसका विश्लेषण करें और देखें कि अंधविश्वास का किस विश्वास किस उद्देश्य से होता है, आज इंसान उसको किस तरफ ले गया है। शुरुआत में तो बहुत सी चीजें और उनके कारण भी दिए कि इस वजह से यह चीज करनी है, और फिर उन मूल कारणों को भूलकर उसको सिर्फ एक रूल की तरह बनाकर ही चल रहा है, बिना उसकी असलियत जाने। हमारे जीवन में भी बहुत से पड़ाव आते हैं जहाँ किसी चीज़ को करने का लक्ष्य पता नहीं होता, हम बस उसको करते चले जाते हैं, मन में विश्वास भी रखते हैं और फिर ना जाने कब वह विश्वास नेगेटिव रूप में हमारे ऊपर ही हावी हो जाता है। विश्वास जब इस परमात्मा पर आए तो भक्ति है। अब यह भक्ति क्या है? भक्ति ऐसी नहीं करनी कि अपने आप को आसपास के पूरे वातावरण से, व्यक्तियों से या किसी और चीज से काट लेना है। अपने आप को कहीं कमरे में बंद करके अपने स्वभाव को सही करना है, अपनी लगन को पक्का करना है। अगर ऐसी भक्ति करेंगे तो वह कुछ समय तक ही हो पाएगी, पर भक्ति तो ऐसी होनी चाहिए जो हर श्वास में हो। हर श्वास में भक्ति है तो हमें अपने जीवन की असल परिस्थिति से, इसकी वास्तविकता से मांगना नहीं पड़ता है। वह परिस्थिति जिस प्रकार की भी हो उसमें रहते हुए भक्ति करनी है। और जब ऐसा करना आ जाता है तो साथ के साथ आनंद भी जीवन में उतर आता है। फिर भक्ति की इंतजार नहीं करनी पड़ती। अभी तो हम भक्ति की सीढ़ी चढ़ रहे हैं और बाद में जाकर उसके परिणाम स्वरूप आनंद आएगा। नहीं, भक्ति करते हुए हर पल, हर श्वास लेते हुए आनंदित होकर हर श्वास का एहसास इस परमात्मा से जुड़कर हमने करना है। इस तरह सतगुरु माता जी हमें समझाते हैं। दातार हर एक पर कृपा करे। और इस समय अरदास भी यही है कि किस तरह सत्संग का रूप जो एक इतना विशाल होता था, संत समागम पर हर कोई अपने घरों से चलकर शारीरिक रूप से इकट्ठे होते थे और इसी तरह इकट्ठे होते रहे। हर एक पर दातार कृपा करे, जहाँ हर कोई भक्ति भरा जीवन मजबूत करता जाए, वहीं संसार में हर एक के लिए सरबत के भले की ही अरदास हो कि यह सारी मानवता एक साथ आगे बढ़े और सभी के लिए भला ही भला सब मांगते जाएं। तभी अपने मन में हमेशा अच्छे ख्याल रखें और एक दूसरे के ऊपर समर्पित होते चले जाएं। भगत समर्पण वाला ही तो अपनी प्रीत निभाता है। कहे हरदेव गुरु का गुरसिख मुख उजला कर जाता है। कहते हैं कि जो हर समय कर्ण की तरह अपने आप को समर्पित करके रखता है सतगुरु के चरणों में, वही सही मायनों में अपना मुख उजला करके जाता है। हम भी जो कुछ सुनते हैं, पढ़ते हैं, देखते हैं, उसको अपने कर्म रूप में इम्प्लीमेंट कर पाएं। साध संगत जी, ये विचार करते हुए दासी से बहुत सी गलतियां भी हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी दासी को क्षमा करें और आगे के लिए सुमत बख्शें। सबके भले की कामना करते हुए, सबके सुखों की अरदास करते हुए दासी सिमरन करवाएगी। सभी ने मिलकर सिमरन में साथ देना है। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji महाराज की जय। निरंकारी राजमाता गुरबचन अवतार की जय। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.